हेलो फ्रेंड्स, Beenakiduniya में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ये दो, दो कलर का doormat डिजाइन शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने ये नौ नंबर की सिलाई ली है और दो कलर की ऊन ली है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स फर्स्ट कलर से फंदे डालने हैं। तो जैसे मैंने यहाँ से शुरू करके बनाया है वैसे ही मैं आपको यहाँ से शुरू करके बताऊंगी। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपके पास जो भी कलर है उससे फाइव के मल्टीपल से फंदे डालने हैं। आप जितना बड़ा बनाना चाहते हैं फाइव के मल्टीपल से फंदे डाल सकते हैं। आप इसे ऊन या साड़ी पुरानी चुन्नी से भी बना सकते हैं। मैं ऊन को डबल करके बना रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस और ये पच्चीस, फाइव के मल्टीपल से पच्चीस फंदे डाले हैं। तो फंदे डालने के बाद फ्रेंड्स सीधी सिलाई से इधर हमारा सीधा सीधा साइड होगा, सीधी साइड से डिजाइन शुरू हो जाएगा। फंदे डालने के बाद ये पहली सिलाई है, यहीं से डिजाइन शुरू करना है। तो पहले एक फंदा बढ़ाना है, तो ऐसे धागे को सिलाई में ऐसे लपेट के ऐसे आगे लाना है और बाकी फंदों को ये एक फंदा बढ़ गया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और ये इक्कीस। पच्चीस फंदे डाले थे। एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे यहाँ छोड़ देने हैं। और यहाँ एक फंदा बढ़ाया था तो ये बीस फंदे थे, एक फंदा बढ़ गया, इक्कीस फंदे हो गए। और पांच फंदे छोड़ के यहीं से वापस मुड़ जाना है और सीध उल्टी सिलाई को हर बार उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। ऐसे बहुत ही आसान डिजाइन है, बिगनर्स भी इसे आराम से बना सकते हैं। फ्रेंड्स, आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये सिलाई उल्टी साइड से उल्टी बुन के मैंने कंप्लीट कर ली है।
अब फिर से सीधी साइड में, सीधी साइड में फिर से यहाँ एक फंदा बढ़ाना है। तो हर सिलाई में हमें एक फंदा बढ़ाना है सीधी सिलाई में, और लास्ट में पांच फंदे छोड़ देने हैं। चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और ये सत्रह। फिर पांच फंदे यहाँ छोड़ देंगे और यहीं से वापस मुड़ के इस सिलाई को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। फिर से सीधी सिलाई में एक फंदा बढ़ाएंगे, ऐसे धागे को सिलाई में लपेट के ऐसे लाएंगे, एक फंदा बढ़ गया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, तेरह फंदे हो गए। और दो, चार और ये पाँच, पांच फंदे यहाँ छोड़ दिए, यहीं से वापस पलट के इस सिलाई को उल्टी बुन के कंप्लीट कर लेना है। फिर से सीधी सिलाई में एक फंदा बढ़ाएंगे ऐसे, तो एक फंदा हो गया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, नौ फंदे बनाए, पांच फंदे फिर छोड़ दिए और यहीं से वापस पलट के इन फंदों को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। फिर से सीधी सिलाई में एक फंदा बढ़ाएंगे ऐसे, एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे बनाए और पांच फंदे यहाँ छोड़ देने हैं और यहीं से वापस पलट के इन पांच फंदों को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह फ्रेंड्स यहाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच बार पांच पांच फंदे छोड़ दिए हैं और एक एक फंदा बढ़ाते हुए एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे बढ़ गए हैं। तो बीस फंदे डाले थे तो बीस फंदे हमारे पूरे पांच बार बन छोड़ के छूट गए हैं। अब क्या करना है फ्रेंड्स, पहले हम यहाँ एक एक फंदा बढ़ा रहे थे और इधर पांच पांच फंदे छोड़ रहे थे। अब यहाँ हमें जैसे ये कली बनी है ऐसे ऐसे बनाना है। तो यहाँ एक एक फंदा घटाते रहेंगे और उधर से पांच पांच फंदे लेते रहेंगे। तो एक फंदा ये हो गया, दो का एक किया, एक फंदा घट गया हमारा, तो एक, दो, तीन, चार और पांच फंदे यहाँ से लेने। तो पहले यहाँ से एक फंदा गैप भरने के लिए उठा लेंगे, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ फंदे बनाए, फिर यहीं से वापस पलट के इस सिलाई को फ्रेंड्स उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। फिर यहाँ एक फंदा घटाएंगे, दो फंदों का एक करना है। पहले हम यहाँ फंदे बढ़ा रहे थे, अब घटाने हैं। तो एक फंदा घट गया, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और पांच फंदे इधर से लेंगे। तो पहले यहाँ गैप भरने के लिए एक फंदा उठा लेंगे ऐसे, और इस फंदे को इस फंदे के साथ ऐसे बुन देंगे, दो का एक कर देंगे, नहीं तो हमारा फंदा बढ़ जाएगा। नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, तो पांच फंदे बना लिए। फिर यहीं से वापस पलट के उल्टी सिलाई को पूरा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। फिर से उल्टी सिलाई में, सॉरी सीधी सिलाई में एक फंदा घटाएंगे, तो एक फंदा हो गया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह फंदे बनाए। फिर यहाँ से पांच फंदे ये जो हैं इन्हें लेना है। तो पहले यहाँ एक फंदा ऐसे उठा लेंगे गैप भरने के लिए, फिर इस फंदे को इस फंदे के साथ ऐसे दो का एक कर देंगे और चार फंदे और बुन लेंगे, एक, दो, ती, तीन और ये चार। फिर यहीं से वापस पलट के इस सिलाई को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना। तो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। फिर से यहाँ एक फंदा घटाएंगे, दो का एक किया और बाकी फंदे उल्टे बनाने हैं। जहाँ तक हमने फंदे छोड़े हैं वहाँ तक सारे फंदे उल्टे बुन के कंप्लीट कर लेने हैं। अब पांच फंदे फिर ये वाले पांच फंदे ये लेने हैं। तो पहले यहाँ से एक फंदा उठाएंगे ऐसे गैप भरने के लिए, इस फंदे को इस फंदे के साथ ऐसे दो का एक कर देंगे। तो इससे हमारा गैप भी बंद हो जाता है और एक फंदा जो हमारा बढ़ता है उसे घटा देते हैं यहाँ पे। फिर इन चार फंदों को उल्टा बुन देंगे। फिर यहीं से वापस पलट के इस सिलाई को पूरा यहाँ तक उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। फिर यहाँ एक फंदा घटाएंगे, दो का एक किया, एक फंदा घट गया, बाकी फंदे लास्ट पांच फंदे तक ये उल्टे बुन लेने हैं।
अब यहाँ ये पांच फंदे बने छूटे हैं, इन्हें भी बुन लेंगे। तो पहले यहाँ से एक फंदा ऐसे गैप भरने के लिए उठाएंगे और इन दो फंदों को एक साथ बुन लेंगे और ये चार फंदे भी ऐसे उल्टे बुन लेंगे। तो इस तरह फ्रेंड्स हमारी ये एक कली यहाँ कंप्लीट हो गई। पहले हम पांच पांच फंदे छोड़ रहे थे और एक एक फंदा इधर बढ़ा रहे थे। जब हमारे सारे पच्चीस फंदे पांच पांच करके छूट गए तो यहाँ हमारे पांच फंदे बढ़ गए। उसके बाद हमने क्या किया फ्रेंड्स, जो फंदे हमने बढ़ाए थे तो दो का एक करते हुए हर सीधी सिलाई में यहाँ कम करते रहे और इधर जो हमने पांच पांच फंदे छोड़े थे उन्हें इधर ऐसे लेते रहे। तो इस तरह फ्रेंड्स सारे फंदे हमारे ये कंप्लीट हो गए हैं। तो अब हमारे पास फिर से दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अट्ठारह, बीस, बाईस, चौबीस और ये पच्चीस फंदे हो गए हैं। अब यहाँ ये कली कंप्लीट हो गई है। अब हमें ये वाली कली बनानी है तो उल्टी साइड से कलर चेंज करना है। सेकंड कलर लगा के सारे फंदे सेकंड कलर से बुन लेने हैं ऐसे। तो सेकंड कलर से एक सिलाई उल्टी बुन के कंप्लीट कर ली है। अब जैसे यहाँ से फंदे डालने के बाद फ्रेंड्स जैसे डिजाइन शुरू करना मैंने आपको बताया था यहाँ से, वैसे यहाँ से सेकंड कलर से डिजाइन, डिजाइन हमारा सेम रहेगा, केवल कलर चेंज करना है। इधर एक एक फंदा बढ़ाते रहना है। तो ऐसे सिलाई में धागे को ऐसे लपेट के आगे ले लेंगे और बाकी सारे फंदे लास्ट में पांच फंदे छोड़ देंगे, बाकी फंदे उल्टे बुन देंगे।
यहाँ तक उल्टा बुन लिया और ये पांच फंदे यहीं छोड़ के यहीं से वापस पलट के इस सिलाई को पूरा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। तो इस तरह फ्रेंड्स एक कली मैंने आपको बना के बता दी है और ये कली शुरू करके बता दी है। जैसे ये कली बनाई है फ्रेंड्स वैसे ही सारी कली बनानी है, केवल हमें एक कली के बाद दूसरा कलर लगाना है। तो ये doormat बारह कली या सोलह कली में कंप्लीट होता है। तो फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको ये कली बनानी बताई है वैसे ही बाकी की कली बनानी है। तो आप भी ये doormat बनाएं और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरा ये doormat डिजाइन कैसे लगा। Thank you.